Hello my dear students, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त दीपाली पांडे। Welcome करती हूं आपका Advait Education पर। चलिए आज हम आगे बढ़ते हुए कल कुछ क्वेश्चंस किए थे, उन्हीं क्वेश्चंस को आज आगे लेकर के चलते हैं। कैसे कैसे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं कल हमने देखा था। कुछ क्वेश्चंस बहुत ईजी होते हैं लेकिन कुछ क्वेश्चंस में थोड़े थोड़े concepts लगते हैं, तो इन सब चीज़ों को आज हम फिर से देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, कह रहा है एक समान गति वाला पिंड क्या होगा? त्वरित नहीं होता, त्वरित हो सकता है, हमेशा त्वरित होता है या एक समान वेग होता है। तो जो एक समान गति वाला पिंड है आपका, उसमें एक्सेलरेशन एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा? यदि मैं लीनियर मूवमेंट की बात करूं तो यदि आप लीनियरली जा रहे हैं, सपोज करिए कि आप गाड़ी से जा रहे हैं, कांस्टेंट स्पीड पे यदि आप जा रहे हैं, तो यदि रोड बहुत अच्छी है तो पॉसिबिलिटी है एक बार कि आप सीधा चले जाएंगे, एक्सेलरेशन की नीड नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि आप सर्कुलर motion कर रहे हैं तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है एक्सेलरेशन के बिना आप क्या कर पाओ, उसमें मूवमेंट कर पाओ। क्यों? क्योंकि जो भी सर्कुलर motion होता है, यदि सर्कुलर motion एग्जिस्ट कर रहा है तो उसका रीजन ही है कि उसमें जो है सर्कुलर motion में क्या होता है कि हमारा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन काम करता है और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के साथ साथ सेंट्रीपिटल फोर्स काम करता है और सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बिना हम वृत्तीय गति नहीं कर सकते। अभिकेंद्रीय बल और अपकेंद्रीय बल के बिना हम वृत्तीय गति नहीं कर सकते। यदि आप वृत्तीय गति कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आप में सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लग रहा है। Centripetal acceleration AC is equal to क्या होता है, we square by are, और हमारा centripetal force F is equal to क्या होता है, m into ए। तो m into V square by R, तो हमारा जो m v square by R है ना, वो बहुत ही मूवमेंट, मतलब सर्कुलर मूवमेंट यदि हो रहा है तो आपका एसी वहां पर एग्जिस्ट कर ही रहा है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है। यदि आप सर्कुलर motion कर रहे हो तो वहां पर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या अभिकेंद्रीय त्वरण उपस्थित है, तभी आप कर रहे हो वृत्तीय गति। तो यदि यूनिफॉर्म स्पीड की बात होती, यदि रेखीय बात हो रही होती कि क्या उसमें आप यदि सीधी रेखा पर गति कर रहे हैं, यदि आप सीधी रेखा पर गति कर रहे हैं तो एक बार पॉसिबिलिटी है, लेकिन वृत्तीय गति कर रहे हैं तो जब आप वृत्तीय गति करते हैं तो भले ही उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही होती है, ठीक है, यदि आपकी वेलोसिटी कांस्टेंट भी है तो क्या होता है, उसमें एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लग रहा होता है केंद्र की तरफ, जिसकी वजह से हम नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल भी त्वरित नहीं होगा। तो त्वरित नहीं होगा तो गलत हो गया, तो क्या बचता है आपका, त्वरित हो सकता है, एक समान वेग का कोई वो नहीं, हमेशा त्वरित होगा ये भी हम नहीं कह सकते, ठीक है। तो आपका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन बी, त्वरित हो सकता है, यानी एक्सेलरेशन हो सकता है, क्योंकि रेखीय जब चल रहा है, वो लीनियर चल रहा है तो नहीं है, लेकिन सर्कुलर मूवमेंट हो रहा है तो वहां पर एक्सेलरेशन यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपका अभिकेंद्रीय त्वरण उपस्थित है। क्लियर हुआ? चलिए, तो क्या देखा हमने, एक समान गति वाला पिंड त्वरित हो सकता है। SSC 2014 CHSL का क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है द्रव्यमान तथा भार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब देखिए द्रव्यमान और भार दो चीज होती है, एक होता है आपका मास और एक होता है आपका वेट। मास को कहते हैं द्रव्यमान और वेट को कहते हैं भार, ठीक है। जो हमारा वेट होता है ना, वेट जो है भार एक तरह का फोर्स ही है, क्योंकि W is equal to formula होता है m into जी और F is equal to भी क्या होता है m into A। यहाँ पर g जो है गुरुत्वीय त्वरण है और m जो है मास है। यानी कि आप इस दुनिया पर, इस ब्रह्मांड, इस यूनिवर्स पर कहीं भी हैं तो आपका मास हमेशा सेम रहेगा, द्रव्यमान हमेशा सेम रहेगा, किंतु भार बदलता रहेगा। किसके अकॉर्डिंग बदलता रहेगा? इस g के अकॉर्डिंग। यदि आप पृथ्वी पर हैं तो g कितना है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यदि आप मून पर हैं, चंद्रमा पर हैं, तो आपका g कितना है 1.6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो वेट जो है आपका वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, किस के अकॉर्डिंग, स्मॉल g के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following statement is correct regarding mass and weight. पहला ऑप्शन है द्रव्यमान परिवर्तनीय है, क्या मास चेंज होता है? नहीं, ये तो बिल्कुल गलत है। भार अपरिवर्तनीय है, ये भी पॉसिबल नहीं है। द्रव्यमान अपरिवर्तनीय है, बिल्कुल सही बात कह रहा है, कोई भी विकल्प सही नहीं है, ये तो नहीं होगा। तो द्रव्यमान जो है हमारा ना बेटा, मास जो है आपका, मास जो है हमेशा फिक्स होता है, जबकि वेट चेंज होता रहता है। यदि अर्थ की बात करूं, अर्थ की, तो अर्थ में यदि किसी चीज का वेट निकालोगे तो वहां पर जी की वैल्यू होगी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और यदि आप वहीं कहीं पर वेट मून पर निकालोगे तो जी की वैल्यू हो जाएगी 1.6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। वहां का गुरुत्वीय त्वरण की जो वैल्यू है ना पृथ्वी पर, वो 9.8 है, और जो मून पर है, चंद्रमा पर है, गुरुत्वीय त्वरण की वैल्यू 1.6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। तो हम कह सकते हैं द्रव्यमान हमारा हर जगह वही रहेगा, किंतु भार जो है बदलता रहेगा। किसके अकॉर्डिंग भार बदलेगा? इस स्मॉल जी के अकॉर्डिंग, गुरुत्वीय त्वरण के अकॉर्डिंग। गुरुत्वीय त्वरण की जो वैल्यू है वो कैसे चेंज होती है, वो हर एक सेलेस्टियल बॉडी के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है, ठीक है। मास कभी भी शून्य नहीं हो सकता, किसी भी वस्तु का द्रव्यमान शून्य पॉसिबल है क्या? बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यदि कोई भी वस्तु एग्जिस्ट कर रही है इस दुनिया में, छोटे से छोटा पार्टिकल, यदि आप इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की भी बात करते हो तो उसका भी मास एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो कोई भी वस्तु बिना द्रव्यमान के एग्जिस्ट नहीं करेगी, लेकिन वेट जो है जीरो हो सकता है। ठीक है, तो क्लियर हुआ, हमारा ऑप्शन सी है द्रव्यमान अपरिवर्तनीय है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो SSC स्टेनोग्राफर का पूछा गया क्वेश्चन था 2017 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण। असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण कब पूछा गया है? SSC स्टेनोग्राफर 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। 2017 में देखो अभी अभी पूछा गया है, the acceleration generated by an unbalanced force in a body. Option है बल के अनुक्रमानुपाती, बल के व्युत्क्रमानुपाती, बल के प्रभाव से स्वतंत्र और है हमेशा शून्य। ठीक है, प्रोपोर्शनल है फोर्स के या इनवर्सली प्रोपोर्शनल है या कि आप फ्री है उससे फोर्स से या कि जीरो है। तो कह रहा है असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण। अब बल और त्वरण आ गया तो इससे ज्यादा हिंट और क्या चाहिए भाई? जैसे ही बल और त्वरण की बात हो गई तो हम क्या लिखेंगे? F is equal to M A ही लिखेंगे। भाई सबसे पहले तो हमारे दिमाग में ये आ रहा है ना बल और त्वरण। तो क्या कह रहा है, जो बल है वो किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण के क्या दिख रहा है आपको? इसी क्वेश्चन से क्या दिख रहा है भाई? प्रोपोर्शनल दिख रहा है, फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्सेलरेशन, यानी कि बल जो है त्वरण के अनुक्रमानुपाती है। तो अपना आंसर ए सही हो जाएगा कि बल जो है अनुक्रमानुपाती होता है। क्लियर? चलिए बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन कह रहा है नियत चाल से गति करने वाली वस्तु का दूरी समय ग्राफ क्या होता है? डैश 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 होता है, क्या होगा? वृत्त होगा, सरल रेखा होगा, बिंदु होगा, वक्र होगा, क्या होगा? The distance time graph of an object with a fixed speed. एक बात बताइए, ठीक है, क्या इसकी बात कर रहा है? अपन ग्राफ बनाते हैं, ठीक है, डिस्टेंस और टाइम के बीच में कह रहा है the distance time graph of an object. यदि आपकी कोई वस्तु नियत चाल से चल रही है, चाल का मतलब है कि नियत चाल है यानी कि कांस्टेंट स्पीड है। कांस्टेंट स्पीड या नियत चाल तब होगा जब वो समान समय अंतराल में समान दूरी तय करेगी, फिर समान समय अंतराल में समान दूरी तय करेगी, अगेन समान समय अंतराल में समान दूरी तय करेगी। इसका मतलब जो हमें ग्राफ मिलेगा ना वो कुछ ऐसे पॉइंट्स पे मिलता जाएगा और ये जाकर के क्या बनेगा, एक स्ट्रेट लाइन या सरल रेखा। तो जब वस्तु ना नियत चाल से चलती है तो उसका दूरी समय ग्राफ क्या होता है, एक सरल रेखा होता है। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ? हमें क्या देखना है, आपका क्वेश्चन कह रहा है नियत चाल से गति करने वाली वस्तु का क्या है, दूरी समय ग्राफ। जैसे बोला दूरी समय ग्राफ तो हमने दूरी समय, दूरी और समय लिख लिया ग्राफ के बीच में। अब कह रहा है नियत चाल है, यदि उसकी स्पीड कांस्टेंट है, यदि स्पीड कांस्टेंट है इसका मतलब है कि वो क्या है, समान दूरी समान समय पे चल रहा है, फिर समान दूरी समान समय पे चल रहा है। तो इस तरीके से जब हम पॉइंट्स लेकर उसका ग्राफ बनाएंगे तो वो कैसा बनता है कि स्ट्रेट लाइन बनता है, और इसी को हम क्या कहेंगे, सरल रेखा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश गति करने वाली वस्तु की चाल परिवर्तित होती है, होती रहती है, तो उस वस्तु की चाल को हम क्या कहते हैं? अरे हमने तो बहुत पढ़ा है भाई, मैम ने बताया है कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करेगी तो क्या कहलाएगा? समान चाल कहलाएगा। यदि समान समय में असमान दूरी तय करेगी तो क्या कहलाएगा? असमान चाल कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर जो कह रहा है, if the speed of an object moving along a straight line keeps changing then the speed of that object called क्या कहलाएगा? क्या एक समान कहलाएगा, आवर्ती कहलाएगा, वृत्ताकार कहलाएगा या असमान कहलाएगा? भाई जब चेंज हो रहा है, जब चेंज हो रहा है तो वो असमान ही तो हुआ, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है कि क्वेश्चन बड़ा लिखा हुआ है मैम, बस आप ध्यान से पढ़िए। यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश, किसी सरल रेखा के अनुदिश गति कर रहा है, आपने बढ़िया सरल रेखा बना ली, ठीक है, ये सरल रेखा बना ली, इसमें आप खुद खड़े हो गए। अब सरल रेखा के अनुदिश यदि गति कर रहा है, करने वाली वस्तु है, वस्तु की चाल परिवर्तित हो रही है, यानी कि वो जो उसकी दूरी है, दूरी और समय के बीच जो चेंजेस है ना, वो असमान दूरी तय कर रहा है समान समय पर। चाल परिवर्तित होती रहेगी तो वो क्या कहलाएगा? असमान चाल कहलाएगा, ठीक है। चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, और जब दूरी ही असमान हो गई, समय कांस्टेंट है, तो आपका वो क्या कहलाएगा? असमान या non uniform, non uniform velocity या स्पीड कहेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, यदि किसी वस्तु की डैश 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 सरल रेखीय गति के दौरान किसी भी समय अंतराल में वस्तु के वेग में परिवर्तन शून्य हो रहा है। अब वेग में परिवर्तन शून्य हो गया, ठीक है, तो कह रहा है during the dot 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 simple linear motion of an object the change in velocity of the object at any given time is zero. भाई क्या होगा? चार ऑप्शन है, सरल रेखी, सापेक्ष, साम्य या एक समान। खुद ही सोचिए, यदि किसी वस्तु की सरल रेखीय गति में जो है दौरान किसी भी समय अंतराल में वस्तु के वेग में परिवर्तन ही शून्य हो गया, परिवर्तन शून्य हो गया तो वो क्या कहलाएगा आपका? परिवर्तन नहीं हो रहा है, परिवर्तन हो गया शून्य, ठीक है। परिवर्तन हो रहा होता, परिवर्तन हो रहा होता तो वो असमान होता, अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में देखा, लेकिन परिवर्तन ही शून्य है तो वो एक समान कहलाएगा ना, यूनिफॉर्म कहलाएगा। देखो सिर्फ यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म को ही घुमा फिराकर घुमा फिराकर कैसे लिखता है। अभी कब पूछा गया है ये? 2018 में, बताओ, CHSL टीयर 1 का क्वेश्चन है, 2018 में पूछा गया है। तो उसी यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म को सिर्फ और सिर्फ घुमाया जा रहा है। तो अपन ऐसे समझते हैं कि जैसे ही बोला कि चेंजेस जो है वो जीरो है, तो हम समझ जाएंगे जब चेंज हो ही नहीं रहा है तो क्या हो जाएगा हमारा, एक समान कहलाएगा वो, ठीक है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि वस्तु समान समय में असमान दूरी तय करती है तो उसकी गति क्या है। अब भाई फिर वही आ गया, समान समय में असमान दूरी, टाइम तो सेम है लेकिन दूरी कितनी है असमान, तो भाई असमान चाल कहलाएगा, ठीक है। तो उसकी गति जो होगी असमान होगी, तो इसमें पहला ही ऑप्शन है अपना असमान, ठीक, एक समान, सॉरी, नेक्स्ट है सरल रेखी, तीसरा है असमान साम्य, तो अपना क्या हो जाएगा आंसर, अपना हो जाएगा असमान, ठीक है। यदि समान दूरी समान समय अंतराल पर तय कर रही होती, ठीक है, तो वो हो जाता समान, लेकिन कह रहा है कि असमान दूरी समान समय अंतराल पर तय कर रहा है तो वो हो जाएगा असमान। क्लियर हुआ? चलिए SSC chsl 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है द्रव्यमान m तथा वेग a की एक गोली द्रव्यमान कैपिटल M के लकड़ी के बड़े ब्लॉक में दागी जाती है, सिस्टम का अंतिम वेग क्या होगा। अब देख रहे हो कि आपको द्रव्यमान दिया है, वेग वेग पूछ रहा है, तो हमारे दिमाग में तो सबसे पहले आता है कि भाई द्रव्यमान और वेग से रिलेटेड एक ही क्वांटिटी है, क्या है, संवेग, क्योंकि संवेग बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणे वेग होता है। तो यहाँ पर कह रहा है, हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। यदि आपका क्या कह रहा है, m द्रव्यमान, सपोज करिए ये कोई गोली है, ठीक है, इस गोली का द्रव्यमान क्या है, स्मॉल m, और जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो क्या है, स्मॉल a कह दिया है, वेग a से, ठीक है, एक गोली। अब यहाँ पर <clears throat> सपोज करो एक गोला रखा हुआ है, क्या रखा गया, एक ब्लॉक रखा गया है, ठीक है, तो अपन भी एक ब्लॉक रख देते हैं, ठीक है, ये हमने ब्लॉक रख दिया, ये हमने ब्लॉक रख दिया। चलिए, इस ब्लॉक का द्रव्यमान कितना कह रहा है, कैपिटल एम, ठीक है, गोली का द्रव्यमान था स्मॉल एम और उसकी जो वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी या कहें प्रारंभिक वेग स्मॉल ए, जो ये ब्लॉक रखा गया इसका जो है द्रव्यमान कैपिटल एम, ठीक है, और जो इसका ये जो है आपका कहीं पर स्थिर रखा गया है, विरामावस्था में रखा गया। जैसे ही विरामावस्था बोलता है यानी कि इस ब्लॉक की इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगी। आगे देखते हैं, ठीक है, कह रहा है द्रव्यमान m तथा वेग a की एक गोली द्रव्यमान कैपिटल M के एक बड़े ब्लॉक में दागी जाती है, ये चलाई गई यहां से। <clears throat> इनिशियल वेलोसिटी इसका a है और द्रव्यमान m है, तो यदि मैं इसका संवेग लिखना चाहूं तो क्या हो जाएगा, m into v। अब हमारा संवेग संरक्षण का जो सिद्धांत है वो क्या कहता है, यदि किसी पिंड या निकाय पर आपका बाह्य बल ना लगाओ तो उसका जो कुल संवेग है वो नियत रहता है। उसका मतलब है कि जो m1 v1 is equal to होता है ना, m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 plus m2 v2 होता है, ठीक है। अब यहाँ पर इसका क्या है, m1 द्रव्यमान m है तो हम लिख लेते हैं स्मॉल m और वेग है a प्लस m2 जो है इसका द्रव्यमान कैपिटल M, जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो तो जीरो है, u2 का मतलब कि दूसरे वाले वस्तु की इनिशियल वेलोसिटी ये जीरो है तो हमने यहाँ पर लिख दिया जीरो। अब कह रहा है फिर से द्रव्यमान इसका तो m। अब एक बात बताओ, गोली यहाँ से चली, ठीक है, गोली चली और यहाँ पर आकर के लग गई। क्या रहा है क्वेश्चन में कि गोली क्या है, द्रव्यमान m वेग ए की एक गोली द्रव्यमान कैपिटल M के लकड़ी के ब्लॉक में दागी जाती है। भाई लकड़ी के ब्लॉक में गोली आ रही है और लकड़ी का ब्लॉक रखा गया है तो वो गोली आएगी और इसमें लग जाएगी। जब इसमें लग जाएगी तो ये क्या हो जाएगा, ये कंप्लीट एक वस्तु बन जाएगी। तो जब ये बन जाएगी तो ये जो दो गोली का द्रव्यमान हमने m लिया, अब हम सपोज कर देंगे इस पूरे वस्तु का जो वेलोसिटी है वो क्या है, v, यानी कि अंतिम वेग जो दोनों का होगा सेम होगा ना भाई, दोनों चीज तो एक ही में हो गई, अब दोनों तो साथ में है ना, तो इनका जो वेलोसिटी होगा, यदि हम कैपिटल V ले रहे हैं फाइनल वेलोसिटी अंतिम वेग को, तो जो इस गोली का अंतिम वेग होगा वही इस ब्लॉक का भी होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों ही अभी साथ में आकर के गोली लग चुकी है, लग चुकी है तो M2 को हमने लिया कैपिटल M और ये हो गया कैपिटल V। सॉल्व कर लेते हैं, M A plus ये जीरो हो जाएगा मल्टीप्लाई होके, is equal to small m plus capital M into V को हमने कॉमन निकाल लिया, आ गया M A is equal to V into M plus M। अब आपका जो आंसर पूछा है वो क्या पूछा है, final velocity of the system. तो इस सिस्टम की फाइनल वेलोसिटी क्या है, कैपिटल V है, हमें निकालना कैपिटल V है, तो capital V is equal to हो जाएगा M A upon small m plus capital M। तो V is equal to हो जाएगा M upon M plus M into A, ठीक है। ये आ गया अपना फाइनल वेलोसिटी का वैल्यू। कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, ऑप्शन बी मैच हो रहा है। तो क्लियर हुआ? देखो कंफ्यूजन इसमें कुछ भी नहीं है, हमें संवेग संरक्षण का सिद्धांत पता है, पता है, ठीक है। क्या कहता है कि जब आप किसी वस्तु पर जब तक बाह्य बल ना लगाओ तो उसका क्या है, संवेग, कुल संवेग जो है नियत रहता है। तो कुल संवेग नियत रहने का मतलब है कि जो इसका इनिशियल होगा संवेग वही इसका फाइनल संवेग होगा, यानी कि जो पहले मोमेंटम था वही उसका बाद में मोमेंटम होगा, यानी गोली लगने से पहले जो यहाँ पर मोमेंटम था वही बाद में भी होगा गोली लगने के बाद। तो m1 u1 plus m2 u2 is equal to हमने लिख दिया m1 v1 plus m2 v2।
अब m1 जो है इस वस्तु का प्रारंभिक द्रव्यमान है, u1 जो है इस वस्तु का प्रारंभिक वेग है, M, m2 जो है इस ब्लॉक का प्रारंभिक द्रव्यमान है और u2 जो है इस ब्लॉक का प्रारंभिक वेग है। M1 इस वस्तु का या गोली का प्रारंभिक वेग है, v1 जो है इस गोली का अंतिम वेग है, m2 जो है इस ब्लॉक का द्रव्यमान है, ठीक है, v2 जो है इस ब्लॉक का अंतिम वेग है। तो अब इस तरह से हमने देखा कि ये दोनों चीज तो क्वेश्चन में गिवन थी तो वो हमने लिख लिया, और इसका जो है इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगा भाई क्योंकि रेस्ट में रखा हुआ है, ठीक है। अब इसका हम जब ये एक सिस्टम बन गया, गोली इस पर लग गई इस ब्लॉक पर, तो इस कंप्लीट सिस्टम का हमने सोचा, हमने क्या सपोज किया कि जो फाइनल वेलोसिटी है वो कैपिटल वी है, तो जब कैपिटल वी हो गई तो ये हमने निकाल लिया, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चंस के साथ हम मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, बढ़िया से पढ़ाई करिए और साथ में रिवीजन करते रहिए, ठीक है। जो भी क्वेश्चंस कराए हैं उनको आप एक बार भी देख लेंगे तो आपके दिमाग में एकदम बैठ जाने वाले हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू क्लास।